So hello guys, welcome to BBALLBGYAN। मैं प्रतीक शर्मा और आज जो है इस वीडियो के अंदर हम एल एन टी के जो है सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे। और यहाँ पर जो है मैंने थोड़ा सा जो है माइक को एडजस्ट करा हुआ है, क्योंकि भैया पिछले दो तीन वीडियोस में मैं देख रहा हूँ यार ये माइक का गेन बहुत ज़्यादा है, पता नहीं जैसे ही मैं सांस लेता हूँ साला उसको भी पकड़ लेता है ये। तो मेरे ख्याल से अब यहाँ पर जो है थोड़ा सा सांस की जो आवाज़ है, जो हवा की आवाज़ आ रही है वो जो है कम आनी चाहिए, क्योंकि मैंने इसको थोड़ा सा है ऐसे सेट करा है दूर करके थोड़ा सा अंदर की तरफ को, कि मेरी आवाज़ भी क्लियर आए और सांस की भी आवाज़ ना आए। बाकी मैं इसको एडिटिंग प्रोसेस में इसकी आवाज़ जो है तेज़ कर दूंगा अगर ज़्यादा कम आ रही होगी तो। चलो यहाँ पर एल एन टी जो है हमारा लॉ इन इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़, उसका जो हम यहाँ पर यूनिट टू जो है स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि है मॉडल ऑफ कॉमर्स के ऊपर। मॉडल ऑफ कॉमर्स का क्या मतलब हुआ ये देख लेते हैं फटाफट से। देखो जी, it involves digitally enabled commercial transactions between and among organisation and individual. तो बड़ा आसान हो गया, कह रहे हैं डिजिटल ट्रांजैक्शंस जो हैं वो चल रही हैं किसके बीच में, ऑर्गेनाइजेशन और इंडिविजुअल्स के बीच में। ठीक है जी, बड़ा आसान हो गया। जो digital transaction, digitally enabled commercial transaction, commercial मतलब लेन देन की बातें चल रही हैं यहाँ पर, उनके बीच के ट्रांजैक्शन, उसकी ट्रांजैक्शंस मतलब। तो in the age of E-Commerce consumer can avail numerous options and offers to comparative analysis of the product. आज के टाइम पे जैसे अमेजोन वगैरह हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई, इसमें हम फटाफट से देख सकते हैं कि हाँ भाई कैसा प्रोडक्ट है, क्या है क्या नहीं। हाँ, अब इसका डिसएडवांटेज है कि छू नहीं सकते, वो हम आगे बात करेंगे इसके बारे में। देखो, its its domain covers a variety of activities such as electronic fund transfer, जिसको हम ई एफ टी कह देते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज जिसको हम ई डी आई कह देते हैं। ये सारे फीचर्स जो आप करते रहते हो, ठीक है, जिसको हम एन ई एफ टी नहीं कहते थे, वो चीज़। एवोल्यूशन क्या है भैया इसका? एवोल्यूशन की अगर हम बात करें तो कंसेप्ट वाज डेवलप्ड इन 1970, 1970 में डेवलप हुआ in USA। E-commerce facilitate convenient purchase and sale of goods over the internet. तो बड़ा आसान हो गया, कन्वीनियंट होता है भैया, कई तरीके की हमारी जो है परचेजिंग मतलब जो खर्चा होना होता है वो बच जाता है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वगैरह कई चीज़ें बच जाती हैं। सिर्फ हमने कंज्यूमर ने ऑर्डर दिया और हमने यहाँ पर उसको डिलीवर कर दिया फटाफट से, तो कई सारी चीज़ें हमारी बच गई। तो पहले जाओ वहाँ पर कंज्यूमर भी दस खर्चे करके आए, उसके बाद चीज़ देखे फिर वो भी पसंद ना आए, कई चीज़ें होती हैं। तो हर चीज़ के अपने बेनिफिट डिसएडवांटेज सारी चीज़ें होती हैं। 1991 के अंदर जो है internet was open to commercial transaction, numerous E-commerce websites came into existence like Amazon, eBay etcetera. तो उन्नीस सौ नाइन्टी वन जो है, 1991 जो है उसमें कई सारी जो है ये आए थे और उसमें जो है कई ये सारी जो वेबसाइट्स हैं हमारी ऑनलाइन E-Commerce की, अमेजॉन, ईबे वगैरह, ये जो है एग्जिस्टेंस में आई। फिर देखो जी, the concept started emerging with electronic data interchange, जिसको हम ईडीआई में पीछे पढ़ी लिया ये, where an order can be placed and supplier system can receive and process the order. तो बड़ा आसान हो गया, सब कुछ ऑटोमेटेड है। ऑर्डर लिया, उसको रिसीव करा और उसको प्रोसेस करा। The development of protocol such as H T T P या एच टी टी पी एस, जिसको हम हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और hyper text transfer protocol secured कहते हैं, etcetera, further strengthen the concept of E-Commerce. तो H T T P, comparatively H T T P S के थोड़ा सा वीक रहता है, उसमें जो है हैकिंग थोड़ी सी आसानी से हो सकती है। तो एच टी ऑब्वियसली नाम क्या, hypertext transfer protocol secured, H T T P S. तो अगर आप कभी भी देखोगे ना, जैसे अगर आपने सारे क्रोम ब्राउज़र चलाते हो, एक बड़ा अच्छा एग्जांपल देता हूँ मैं, कई वेबसाइट्स पे आपने देखा होगा क्रोम ब्राउज़र कहता है कि the certificate of this website was not confirmed या वाज नॉट वेरीफाइड, ऐसे कुछ करके आता है। तो कंटिन्यू, और मतलब वो तुम्हें रोकता है उस वेबसाइट पे जाने से, फिर तुम एडवांस में जाकर कंटिन्यू एनीवे करते हो। तो अगर तुम ध्यान से देखो उस वेबसाइट का पता क्या लिखा होता है, एच टी टी पी लिखा होता है। तो वहाँ पर हो सकता है हमारा डेटा कहीं और जा रहा हो, उसका एक डर है। तो एक क्रोम में फीचर है कि वो डिटेक्ट करता है उसको, पर ये हर चीज़ में नहीं, हर उसमें नहीं होता। ज़रूरी नहीं कि सारे एच टी टी पी ख़राब ही हैं, कई अच्छे भी होते हैं, उसके ऊपर और तरह की प्रोटेक्शंस भी लग सकती हैं। चलो ये तो हम एक अलग उस पर पहुँच गए। मीनिंग के ऊपर देख रहे थे कि E-Commerce हमने कई सारी चीज़ें भी पढ़ ली कि कब स्टार्ट हुआ, कब क्या हुआ, क्या नहीं हुआ। मीनिंग क्या हुआ E-Commerce का, ये फटाफट देखते हैं। देखो जी, मीनिंग कुछ नहीं, इसका कह रहा है it means transfer of ownership और rights to use goods or services. It consists of buyer or selling, uh, buying or selling of products or services over electronic systems such as internet and other computing computer networks. तो बड़ा आसान हो गया, हमने कहा ना चीज़ दे रहे हैं हम, अमेजोन कह रहा है कि ले भाई ये लठ ले ले, दो सौ रुपये का लठ दे रहा हूँ ये मैं, दो सौ रुपये तुम दो तो राइट ओवर दैट थिंग हो गया तुम्हारा। या कोई सर्विस है, अर्बन क्लैप है, कह रहा है कि मैं तुम्हारा गीज़र ठीक कर दूंगा, तुम मुझे पाँच सौ रुपये दे दो, तुमने पाँच सौ रुपये दी, तुमने सर्विस अवेल कर ली। तो right to use good, right to take service, इस तरह की चीज़ें ओवर द इंटरनेट, मतलब नेट के ऊपर, इंटरनेट के ऊपर। मेरे ख्याल से आज के टाइम पर ये चीज़ मुझे इतनी ज़्यादा समझाने की ज़रूरत है नहीं। देखो there are six basic types of E-Commerce. क्या होता है भाई, छः तरीके की E-Commerce कौन से होते हैं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये जो हम फटाफट यहाँ पर देख लेते हैं। देखो सबसे पहला है बी टू बी, जिसको कहते हैं बिजनेस टू बिजनेस, दो बिजनेस मिला। अब इसके ऊपर डिटेल में बात करते हैं। फिर दूसरा है B to C, business to consumer. फिर तीसरा है कंज्यूमर टू कंज्यूमर। चौथा है सी टू बी, मतलब कंज्यूमर टू बिजनेस। फिर पाँच, एक दो तीन चार, पांचवा है B to A. B to A क्या है, बिजनेस टू एडमिनिस्ट्रेशन। और छठा है एक दो तीन चार पाँच छः, हाँ, consumer to administration, C to A. तो ये हो गया। अब इसके ऊपर एक एक बात करते हैं क्या है। हमने पहले पढ़ा था B to B, business to business, क्या E-Commerce होते हैं, अभी देख लेते हैं। देखो it it encompasses all electronic transactions of goods और सर्विसेज कंडक्टेड बिटवीन कंपनीज। तो बिजनेस टू बिजनेस मतलब दो बिजनेसों के बीच में जो भी E-Commerce हो रहा है उसमें। अब कैसे हो सकता है भैया, ये हो सकता है कि एक जो है होलसेलर हो और एक जो है दुकान वाला हो, भाई वो उससे माल ले रहा है और लेकिन ऑनलाइन ऑर्डर करके ले रहा है, सस्ते में ले रहा है। जैसे मैंने एक ऐड देखी थी कुछ यूट्यूब पे, पता नहीं उड़ान करके कुछ एक ऐप है, उसमें वो इन्हीं के लिए है, होलसेल के रेट पे उस पर माल मिलता है और तुम आगे जो है उसको थोड़ा अपना महँगा जो भी कमीशन वगैरह लगा के बेच सकते हो। तो ये kind of a B to B हो गया, ठीक है जी। वो भी बिजनेस कर रहे हैं, वो भी बिजनेस कर रहे हैं। बिजनेस टू कंज्यूमर बड़ा आसान हो गया, ये तो हम करते ही हैं। It is an electronic relationship between business and final consumer. तो this type of commerce has developed greatly due to the advent of the web and there are already many virtual stores and malls and on internet. तो Amazon, Amazon business हुआ, हम लोग कौन है, कंज्यूमर हो, कस्टमर है, कुछ भी कह लो। तो हम वहाँ ऑर्डर प्लेस करते हैं, वो हमें दे देता है। तो बिजनेस टू कंज्यूमर, अमेज़न हमसे डील कर रहा है। When compared to buying retail in uh, traditional commerce, the consumer usually has more information available in the terms of information content. तो वही चीज़ अगर ट्रेडिशनली uh, अगर तुम देखो uh, कि तुम जा कर कर रहे हो या वो कर रहे हो, तो उसमें तुम्हारी कई चीज़ें होती है कि भाई जाकर तुम चीज़ को छू पा रहे हो, देख पा रहे हो, वो थोड़ा सा इसका डिसएडवांटेज हो जाता है। कंज्यूमर टू कंज्यूमर, भैया कंज्यूमर टू कंज्यूमर भी कुछ होता है, बिल्कुल होता है भाई, क्यों नहीं होता। कह रहा है all electronic transaction of goods and services conducted between consumer is consumer to consumer. These transaction are conducted through a third party which provides the online platform where the transactions are actually carried out. तो एक ये थर्ड पार्टी ऐप्स होते हैं, उसके ऊपर आकर दो कंज्यूमर जो है दूसरे से डील कर सकते हैं। इसको हम एक तरीके से कह सकते हैं ओ एल एक्स का एग्जाम्पल अगर हम ले सकते हैं तो काइंड ऑफ यही है कि भाई हम भी कंज्यूमर ही हैं, वो भी कंज्यूमर ही हैं। अब हम अपना माल बेचना चाह रहे हैं लेकिन हम प्रॉपर वो नहीं है कमर्शियल, तो हमने वहाँ अपनी ऐड डाली, उसने लिया, मेरे से ले ली, तो प्लेटफॉर्म किसने प्रोवाइड करा, ओ एल एक्स ने प्रोवाइड करा। तो ये छोटा मोटा एग्जाम्पल है, इससे समझोगे तो आसान रहेगा। ये एग्जाम्पल हो सकता है आपको ना मिले कहीं। कंज्यूमर टू बिजनेस, भैया क्या आप कंज्यूमर बिजनेस से भी कर सकता है डील? बिल्कुल कर सकता है, क्यों नहीं कर सकता। This type of commerce is very common in government sourcing based project. कौन कौन से प्रोजेक्ट हो सकते हैं, जैसे royalty free photographs, images, media etcetera. तो जो कंज्यूमर जैसे हम लोग हैं, अब मैंने एक बहुत ही बढ़िया इंट्रो वीडियो बना दी, ठीक है। अब वो इंट्रो वीडियो जो है, या इंट्रो वीडियो का को नहीं पता होगा, अब समझ लो मैंने कोई ऐसी एक बहुत ही बढ़िया फोटो सी एडिट कर दी है जो कि ना आईआरसीटीसी को बहुत पसंद आ गई, मतलब जो रेलवे का है आईआरसीटीसी, उसको बहुत पसंद आ गई। वो कह रहे हैं कि हम इसको अपना लोगो बनाना चाहते हैं। तो आईआरसीटीसी मतलब जो गवर्नमेंट की कंपनी है, जो गवर्नमेंट का वो है स्टेक है उसके अंदर, वो मेरे पास आएगा, मेरे से कहेगा भाई ये फोटो हमें पसंद आ गई, हम इसको अपना लोगो बनाना चाह रहे हैं आईआरसीटीसी का मेन बिल्कुल लोगो बनाना चाहते हैं, तो हम कित, कितने में देगा तू? मैं कहा तो भाई दो हज़ार डॉलर में ले लो, हज़ार डॉलर में ले लो, मैंने करा और कर दी। तो कंज्यूमर टू बिजनेस, ठीक है जी। बिजनेस टू एडमिनिस्ट्रेशन, भैया ये भी कुछ है क्या? बिल्कुल है। कह रहा है all transaction conducted online between companies and public administration. कैसे कि जैसे कि social security, employment, legal document. जो कोई भी बिजनेस जो है वो पब्लिक से रिलेशन में हो रहा है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के रिलेशन में हो रहा है, तो जैसे कि सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड कुछ हो गया, या एम्प्लॉयमेंट या लीगल डॉक्यूमेंट हो गया। जैसे क्लाउडफ्लेयर प्रोटेक्शन होती है हमारी वेबसाइट्स पे, मतलब क्या होता है उसका भैया कि तुम जो है मतलब ये समझ लो क्लाउडफ्लेयर प्रोटेक्शन ये होती है कि एक एक अटैक होता है ऑनलाइन वेबसाइट्स के ऊपर जिसको हम कहते हैं DOS, denial of service attack, या फिर इसको हम और अगर बहुत ही पैमाने पे करें तो DDoS कह देते हैं, distributed denial of service attack. अब कई लोग कह रहे हो साला पता नहीं क्या पढ़ा रहा है, देखो एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उससे समझ आएगा आपको। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी एक कैपेसिटी है खाने की पाँच रोटियाँ, और अगर मैं आपको दस कर दूँ या पंद्रह रोटियाँ दे दूँ, खिला दूँ या बीस कर दूँ, तो आप उल्टी कर दोगे, सिंपल है। यही वेबसाइट्स के ऊपर होता है। एक वेबसाइट का एक कैपेसिटी होती है। अगर आपने देखा हो टेंथ और ट्वेल्थ के रिजल्ट के सीबीएसई में क्या होता था, एकदम सारे आ जाते थे और साला रिजल्ट ही नहीं खुलता था, वेबसाइट ऐसे घूमते रहते घूमते रहते थे लोड हो, तो वही चीज़ है। उसकी कैपेसिटी दो हज़ार बच्चों की है, लेकिन वहाँ पर पाँच हज़ार बच्चे आ गए, तो काइंड ऑफ अ DOS हो गया, मतलब डिनायल ऑफ सर्विस। तुमने इतनी रिक्वेस्ट भेज दी कि या तो वो हैंग हो गई है या वेब पेज नॉट अवेलेबल, इस तरीके के एरर तुम्हारे पास आ जाते हैं। तो यही कह रहा है कि अब जैसे इसमें कहा है कि अब जैसे बिजनेस टू एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब अब जैसे गवर्नमेंट की साइटों पे ना क्लाउडफ्लेयर प्रोटेक्शन है। अब क्लाउडफ्लेयर प्रोटेक्शन उन्होंने नहीं बनाई, किसी प्राइवेट बिजनेस ने बनाई हो सकती है, कोई एक्स वाई जेड बिजनेस ने वो क्लाउड पर क्लाउडफ्लेयर प्रोटेक्शन बना हो सकती है। अब क्लाउडफ्लेयर प्रोटेक्शन क्या होती है, वो DOS अटैक से बचाता है आईपी एड्रेस को चेंज करके। उस सारे जो वो रिक्वेस्ट आ रही है, अगर बहुत सारी रिक्वेस्ट एक ही एक ही तरफ से आ रही है तो वो समझ जाता है ये DOS अटैक हो चुका है, उसको जो है वो डाइवर्ट कर देता है और मेन वेबसाइट बच जाती है। अब ये जो सिस्टम है ये हो सकता है किसी प्राइवेट बिजनेस ने बनाया हो, तो वो जो है IRCTC ने खरीद लिया, सिंपल है कि भाई हमारी वेबसाइट पे जो है DOS अटैक ना हो तो तुम ये मुझे दे दो। और ये तो IRCTC एक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब एक public administration in the sense कि आप समझ लो कि गवर्नमेंट का है उसमें कुछ और उसके ऊपर जो है प्राइवेटली वो कुछ ले रहा है, तो वो चीज़ हो गई, ठीक है। और सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड हो सकता है ये, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड हो सकता है, लीगल डॉक्यूमेंट से रिलेटेड हो सकता है, किसी चीज़ एम्प्लॉयमेंट की वेबसाइट है गवर्नमेंट की, उस पर DOS अटैक ना हो। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको इस। छठा पॉइंट है कंज्यूमर टू एडमिनिस्ट्रेशन कि क्या कोई कंज्यूमर टू एडमिनिस्ट्रेशन डील हो सकता है, क्या हो सकता है? बिजनेस तो हमने समझ लिया, क्लाउड फॉर प्रोटेक्शन ले लिया, कुछ ले लिया, क्या कंज्यूमर का है कोई रिलेशन? बिल्कुल हो सकता है भाई एडमिनिस्ट्रेशन से, सी टू ए कहते हैं हम इसे। All transaction conducted between individual and public administration, जैसे कि education, distance learning, filing tax returns, ये सारी जो है हमारी कंज्यूमर टू एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर डीलिंग होती है। भाई हम पैसा दे रहे हैं, अब हम टैक्स दे रहे हैं गवर्नमेंट को, किसके थ्रू दे रहे हैं? ऑनलाइन ही तो भरते हैं ना, सीए के पास जाते हैं, सीए कोई पेपर थोड़ी भरता है तुम्हारे, सीधा कंप्यूटर पे बैठा होता है, फटाफट यूँ करके तुम्हारा भर देता है। आईटी रिटर्न हो गया या कुछ भी एजुकेशन हो गई, डिस्टेंस लर्निंग हो गई, गवर्नमेंट के पास हम डील कर रहे हैं, उसको पैसा दे रहे हैं, तो डीलिंग हो गई है। एडवांटेजेस देख लेते हैं फटाफट से E-Commerce के। देखो, ability to reach global market, indirect interaction with final consumer, cost reduction. तो ग्लोबली हम पहुंच सकते हैं, इंटरनेट हर जगह पर अवेलेबल है, ठीक है जी। कॉस्ट रिडक्शन हो जाती है, इनडायरेक्ट हमारा वो रहता है इंटरेक्शन। डिसएडवांटेजेस क्या है भैया? बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी हैं। स्ट्रॉन्ग डिपेंडेंस ऑफ आईटी, जहाँ पर ये इंटरनेट बंद हो गया हमारा, वहाँ पर हमारा भट्टा बैठ गया, तो ये चीज़ हो गई। अब <laughs> इंटरनेट बंद हो गया, अमेज़न की तो ऐसे ऐसी हो जाएगी।
लैक ऑफ लेजिस्लेशन, कोई प्रॉपर लेजिस्लेशन नहीं है सिस्टम के अंदर। Consumers can not touch और ट्राई दी प्रोडक्ट, मैंने कहा ना फिजिकली टेंजेबल नहीं रहता ये हिसाब किताब ये। Insecurity of conduct of transactions, बहुत तरीके की हैकिंग भी हो जाती है ट्रांजेक्शन्स के अंदर, पैसा मार जाता है लोगों का, तो ये चीज़ हो गई। E-Commerce इंस्ट्रूमेंट, फटाफट से देख लेते हैं कि कौन-कौन से E-Commerce के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, मतलब कौन-कौन से तरीके हैं जिसके थ्रू हम E-Commerce जो है कर सकते हैं। देखो टेलीफोन, टेलीविजन, वो टेलीविजन नहीं आता वो एक चैनल से चलता रहता है जिसमें बहुत ही धूम धड़ाके से बताते रहते हैं, ओ ये ले लो इतना सस्ता चल रहा है, इतना सस्ता चल रहा है। <laughs> वो चीज़ है। Electronic payment and money transfer, N E F T, R T G S, I M P S, ये सारे मेथड है पैसे भेजने के। नेट बैंकिंग, यू पी आई और फैक्स, फैक्स के थ्रू भी कर सकते हैं। ठीक है जी, हमें E-Commerce इंस्ट्रूमेंट भी हमें यहाँ पर पता चल चुके हैं। अब हम पे फटाफट से देख लेते हैं Uncitral क्या होता है। हमने बहुत पीछे पड़ा हुआ है, ये 10-15 बार पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी हम इसको इस कंटेक्स्ट में देख लेते हैं क्या है। United, United Nation Commission on International Trade and Law, इसकी फुल फॉर्म है। Government of India enacted IT Act 2002। ठीक है जी, इसके अंदर कुछ नहीं था, बहुत ही छोटे से उसमें पढ़ लेंगे हम। The Uncitral on E-Commerce was passed through a resolution on 30 Jan 1997। इसमें क्या था, it was drafted in order to serve as a document that various countries of world use to evaluate and amend their own laws and practices. एक डॉक्यूमेंट है, इसके ऊपर एक बुनियाद है ये, जिसके ऊपर तुम अपनी बिल्डिंग बना सकते हो related to E-Commerce. Purpose क्या है, the model law of electronic commerce M L E C जिसको हम कहते हैं, purports enable and facilitate e-commerce conducted using electronic means, providing national legislation with a set of internationally accepted rules aimed at, uh, aimed at, uh, ये क्या लिखा मैंने, remove legal obstacles and increase legal predictability for electronic commerce. तो कुछ नहीं है, इसका रिलेशन वही है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स को जो हम सही से कर सकें उस चीज़ के लिए एक लीगल काइंड ऑफ सा डॉक्यूमेंट है जो तुमको सारी चीज़ें जो है ये बता देता हूँ। और ये जो फ्लिकर हुआ था अभी वीडियो के अंदर, डरो मत, भूत नहीं है, <laughs> पता नहीं लाइट क्यों फ्लिकर कर रही है, पता नहीं चल रहा है यार आज। तो ये जो है हमारा हो चुका है E-Commerce. तो B to B, B to C, C to B, ये, ये सारा जो है कर लिया हमने। ठीक है, एल एन टी का हमारे ये वाला यूनिट का टॉपिक जो है हो चुका है। आगे जो हम देखते हैं आगे टॉपिक्स को आगे की वीडियोस में कंटिन्यू करेंगे। हो सकता है मैं यही कंटिन्यू कर दूं, हो सकता है मैं अगली वीडियो में बनाऊं अलग कपड़ों के अंदर। ठीक है जी, तो यही था इस वीडियो के अंदर। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दीजिए, वीडियो अच्छी नहीं लगी डिसलाइक कर दीजिए। अंदर यही था। ठीक है जी, वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दीजिए, वीडियो अच्छी नहीं लगी डिसलाइक कर दीजिए, और बस रीज़न बता दीजिएगा क्यों डिसलाइक करा है। और, और कमेंट सेक्शन यूट्यूब ने आप लोगों के लिए दिया हुआ कोई भी क्वेश्चन, सजेशन, क्वेरी, डाउट है, बेधड़क वहाँ पर कमेंट करिए, वहाँ पर मैं पूरी कोशिश करता हूँ आपको रिप्लाई करने की। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है जी, और डिस्क्रिप्शन में मेरे सारे कॉन्टैक्ट लिंक्स आपको मिल जाएंगे। Instagram का भी लिंक वहीं पर है, और CallMe4 का अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहते हैं, CallMe4 आपको डाउनलोड करिए, वहाँ पर BBALLBGYAN या फिर जो है प्रतीक शर्मा सर्च कर लीजिए, डायरेक्ट आप मेरे कॉल पे मुझसे बात कर सकते हैं अगर आपको कोई भी क्वेश्चन, क्वेरी, डाउट, सजेशन कुछ भी है तो सब्सक्राइब करा हुआ है बहुत ही बढ़िया, और सब्सक्राइब के साथ एक बेल आइकन होगा उसको क्लिक करके ऑल पे कर देना ताकि सारे नोटिफिकेशन आपके पहुंच जाए जैसे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करता हूँ वैसे ही। ठीक है जी, यही था इस वीडियो के अंदर। Thanks for watching to BBALLBGYAN, Prateeksharma signing out, bye bye, take care, corona से बच के। ठीक है जी, अभी तक कोरोना गया नहीं, मैं बोलता रहूँगा, तुम लोगों को पागल कर दूंगा मैं बोल बोल के। एक बंद कहाँ से होगा?